नमस्कार दोस्तों आज के इस फोटोशुप टूटोरियल में हम खुद का हेर ब्रश के से क्रेड़ कर सकते हैं वो देखने वाले हैं ऐसे तो बहुत सारे वेबसाइट है जो कि दावा करते हैं कि फ्री हेर ब्रश आप यूज़ कर सकते हैं अप उसको डाउनलोड करके यूज कर सकते हैं लेकिन कोन सा वेबसाइट कब तक फ्री रहेगा यह हम नहीं जानते हैं तो इसलिए हम खुद का अगर हेर ब्रश क्रिएट कर ले तो कहीं पर भी हम हेर आड कर सकते हैं जैसा चाहिए वैसा कलर के साथ तो आए शुरू करते हैं मैं हूं विना गुरुमेश परेंग 50 tay 250 claim क swings in arcरा है और बैगगरांड लेयर को हम हम पहले इसको जीरो लेयर कर लें लोके सो यहां पर हम पहले क्या करेंगे ब्रश्च तूल यहांन पर लेते हैं ब्रश्टूल लेके तो पहले हम अब्रश्च से .... पें टूल से करके देखते हैं थीके तो पें टूल से हम कैसे क कर सकते हैं जब भी हम पेंटूल लेंगे यहां पर शेप में रहना चाहिए यह शेप में रहना चाहिए और फिल हमको नहीं चाहिए इसलिए हमको फिल ने यहां पर यह कर दिया है और यहां पर हम स्ट्रोक इसका राखेंगे टू पिक्सल या फिर त्री पिक्सल तो अभी हम तू पिक्सल हमने लिया, अभी क्या करेंगे, यहां पर हम Pen Tool से Hair Like ड्रॉ करते हैं, कैसे भी आप Randomly ड्रॉ कीजिए, जैसे आपको चाहिए, ओके, यहां पर यहां पर ड्रॉ कर लिया, ऐसे हम और बहुत सारे हे ड्रॉ कर लेते हैं, इसी को हम Copy करके पेश्ट कर लेते हैं, तो यह First बाला भी हम Copy करके पेश्ट कर लेते हैं, उसके लिए Ctrl-J कीजिए, और इसको Move कर दीजिए, तो हम क्या करेंगे, इन सब को पहले मर्ज कर लेंगे, जितने भी Shapes के Layers बने हैं, इन सब को मर्ज कर लेते हैं, मर्ज करने के लिए Ctrl-E प्रेस कर दीजिए, यह मर्ज हो गया है, लेकिन मर्ज होने के बाद में भी अभी तक भी Shape में ही Available है, तो अब हम क्या करेंगे इसको, पहले Layer में जाके, यहां पे आपको Layer Style ग्रेडियन्ट ओवरले में जाना है, तो ग्रेडियन्ट ओवरले में जाक आपको रखना है, तो यह फिर इसके बाद, एंगल हमको Zero चाहिए, जीरो एंगल ले लिचे, Scale आप अकॉर्डिंग तो आपके Scale के इसाब से रख सकते हैं, आप राइट सेर में देख सकते हैं, कैसे differ हो रहा है, तो हम इसको क्या करेंगे, यहां पे 99 रखते हैं, तो यह इसको OK कर दीचे, देखिए, आप यहां पे यह ग्रेडियंट इसको अपलाए हो चुका है, इसके बाद हम क्या करने वाले हैं, आप ध्यान में रखिया, यह यह लेयर पे ही आप सेलेक्टेड रहना चाहिए, यह जीरो लेयर में कर देती हूँ, शेप के लेयर पे ही आपको रहना चाहिए, उसके बाद आपको क्या करना है, अभी तो यह शेप में है, तो हमको इसको क्या करना है, रैस्टराइज करना है, तो रैस्टराइज करने के लिए आपको लेयर में जाना पड़ेगा, यहां पे रैस्टराइज करके उसके बाद लेयर स्टाइल में हमको इसक थीक है तो Gaussian blur कि इतना चाहिए आप उतना रख सकते हें पहले तो हम 3 पिक्सल रखके देखते हैं इसको बहुत ज्यादा ही ब्लर हो गया है इतना blurness नहीं चाहिए हमको तो हम हिसको थोड़ा से reduce कर लेते हैं 1 pixel कर लेते हैं ओके तो मैं background on कर लेते हूं तो अभी दीखेगा आपको ठीक है तो अभी क्या करेंगे इन सब को select कर लेते हैं select करने के लिए ctrl a press किजे अभी यह हमारा पूरा select हो चुका है select होने के बाद में हम edit में जाके define brush preset तो आप इसको एक नाम दीजिए यह sample brush करके बोल रहा है न वो नहीं चाहिए जो भी हमें brush create किया है हमने hairs related brush create किया है इसलिए hair यहाँ पर one करके देते हैं ओके देखिए अभी यह हमको यहाँ पर दिख रहा है तो इसके बाद क्या करने वाले हम windows में जाके brush settings brush settings पर क्लिक किजिए या फिर F5 प्रेस करेंगे तो भी यहाँ पर देख सकते हैं यह हमने brush जो create किया है वह वाला है तो हम क्या करेंगे यहाँ पर तो lines है स्पेसिंग अब चाहिए तो ज्यादा या फिर कम कर सकते हैं तो थोड़ा spacing कम कर लेते हैं हम लोग इसके बाद next आएगा यहाँ पर शेप dynamics में क्लिक किजिए शेप dynamics क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर control फेड में जाना है अगर आप mouse यूज कर रहे तो फेड में जाईए अगर आप tab यूज कर रहे तो pen pressure में जाना है तो आप जैसे भी उसको फेड कर क्लिक करते हैं तो यह फेड में चला जाएगा हम इसको 400 करते हैं आप changes यहाँ पर नीचे देख सकते हैं तो minimum diameter 0 ही रखिए इसको off ही रहने दीजिए जिटर आंगल जिटर को off ही रहने दीजिए उसके बाद next आता है transfer पर transfer में भी हम क्या करेंगे यहाँ पर mouse के फेड में ही option रखना है next आता है smoothing smoothing को टिक कर दीजिए तो यह हमारा brush setting हो चुका है अभी इस brush को हमको save करना है save करने के लिए आप क्या करेंगे यहाँ पर lines जो दिख रहे हैं इसके उपर क्लिक कीजिए new brush preset hair one of one करके आ रहा है इसको ok कर दीजिए यहाँ पर capture brush size in preset करके ह इसको भी चेक कर दीजिए और include tool settings वो भी चेक कर दीजिए ok कर दीजिए यह हमारा brush भी ready हो चुका है हम इसको नए file पर apply करके देखते है new यहाँ पर कोई भी आप ले लिजिए create मैंने यहाँ पर black color लिया है तो black color से आप देख सकते हैं इसका थोड़ा सा एंगल हमको अलग से लेना पड़ेगा देखिए ऐसे यह फेड कुछ ज्यादा ही दिखा रहा है तो आप इसको changes कर सकते है settings में जाके विंडो ब्रश सेटिंग्स यहाँ पर हम 20 कर लेते हैं नहीं 20 भी नहीं 2 ही ठीक है यहाँ पर भी हम 50 कर लेते हैं ओके अभी इसको save कर लेते हैं एक बार हम यहाँ पर new layer लेंगे हम ctrl shift n new layer इसको invisible करती हो मैं तो इसको background color white देंगे हम लोग तो उसके लिए control backspace देखिए आपको ऐसे यह hair कर सकते हैं आप fade थोड़ा decrease कर लेंगे तो आपको थोड़ा सा dark आएगा यहाँ पर यह fade के ऊपर depend करता है कि आप कितना उसके अप्लाइ कर रहे हैं तो आपको जैसा एंगल चाहिए वैसा एंगल यहाँ पर आप ले सकते हैं लेकिन इसका drawback क्या है यहाँ पर जो line है वो line वैसे ही रहेगा तो हमको line चाहिए तो हमको बार-बार angle change करना पड़ेगा लेकिन अगर क्या हो अगर हम dot से hair brush बनाते हैं तो तो उसके लिए हम क्या करेंगे एक नया file लेंगे यहाँ ठीक है तो मैं यहाँ पर एक नया file लिया है और brush tool हम लेते हैं brush tool में हम normal brush लेंगे ओके इसका size थोड़ा कम कर लेती हुँ मैं तो hair का size हमको मालूम है 3 pixel यहाँ पर देख लेते हैं आप उपर देख सकते हैं यहाँ पर 3 pixel आ चुका है 3 pixel या फिर 2 pixel उसके बीच में ही रहेगा तो मैं इसको canvas को थोड़ा बड़ा कर लेती हुँ यहाँ पर black रहना चाहिए ध्यान में रखिए तो 3 pixel से हम थोड़े dots बना ल तो इतने dots हमने यहाँ पर बना लिए अभी इसको हम क्या करेंगे edit में जाके define brush preset ओके इसको भी हम hair 2 करके नाम देंगे ठीक है अभी यह हमारा brush preset यहाँ पर हो चुका है अगर हम ऐसे draw करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमको dots मिल रहे हैं यहाँ पर हमको spacing को कम करना dots को continuous spacing हम कम करते तो हमको line मिल जाएगा उसके लिए क्या करेंगे हम लोग windows में जाके brush settings यहाँ पर brush tip shape है उसके ओपर क्लिक किजे यहाँ पर आपको spacing मिल जाएगा spacing हम क्या करेंगे 1% रखेंगे ठीक है आप देख सकते हैं भी आमको यहाँ पर line मिल ठीक है okay 1% यहाँ पर shape dynamics भी check कर लेते हैं shape dynamics में आपको रखना है यहाँ पर fade मतलब जैसे ही brush move करेगा आपको यह fade होना है मतलब एक ही black color complete नहीं चाहिए तो यह fade कितना रखेंगे हम लोग 300 रखते हैं ठीक है यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं okay 300 रखती हो तो आप नीचे देख सकते है brush ऐसा लग रहा है लेकिन अगर हमको नहीं चाहिए तो हम नहीं रखेंगे off कर देते हैं इसको ठीक है हमको इतना ही ठीक है next अभी आता है transfer so transfer को भी चेक किजिए यहां पर transfer में जाके आपको यहां पर fade में ही जाना है और यहां पर हम रखेंगे 350 और minimum यह 0 ही रहेगा यहां पर भी flow jitter में भी आपको fade ही रखना है अगर tab है तो आपको pen pressure रखना है यहां पर भी हम 350 ले रहे हैं आप नीचे changes देख सक करते हैं ओके ठीक है हमको और smoothing को भी आपको check करके रखना है तो यह हमारा अभी brush ready हो चुका है यहां पर जो lines दिख रहे हैं वहां पर जाके आपको इसको save करना है new brush preset hair to one करके है यह दोनों box check कर दीजिए ok कर दीजिए अभी हमारा brush यहां पर रडी हो चुका है new layer लेंगे हम लोग control n यहां पर नहीं हम यहां पर करते हैं यहां पर new ले लेंगे control shift n new layer इन दुनों को मैं off कर देती हूं इसको background color देते है control backspace ठीक है तो अभी हमारा brush यहां पर selected है आप देख सकते हैं यह देखे अभी इसको आप कैसे direction में चाहिए वैसे direction में आप hairs बना सकते हैं आप उपर के side में hairs draw कर रहे हैं तो ऐसे कीजिए या फिर नीचे चाहिए तो ऐसे कीजिए आपको color brown चाहिए तो य dark brown light brown जैसे hairs चाहिए आप यहां पर hairs आराम से draw कर सकते हैं यह बहुत ही बढ़िया तरीका है अपना खुद का brush बनाने का यह class आपको कैसे लगा मुझे comment section में जरूर बताईएगा और अपने खुद के brushes बना के उसी को use करना practice कीजिएगा अगर अभी तक आपने इस चानल को subscribe सब्सक्राइब कीजिए शेर कीजिए और कमेंट भी कीजिए